नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel Motivational Thoughts पर आपका स्वागत है।
शेर की रोचक बातें। शेर का वैज्ञानिक नाम पैंथेरा लियो है। विश्व के सबसे ज्यादा शेर अफ्रीका महाद्वीप के तंजानिया देश में पाए जाते हैं। जंगली शेर वर्तमान में उपसहारा अफ्रीका और एशिया के वनों में पाए जाते हैं। भारत में मध्य प्रदेश के विंध्याचल जिला के रीवा और सतना के आसपास के क्षेत्र में सफ़ेद शेर पाए जाते हैं। वर्तमान समय में हमारे भारत देश में लगभग शेरों की कुल संख्या 800 के ऊपर है। शेर द्वारा बनाए गए नियमों का पालन समूह के सभी सदस्यों को मानना पड़ता है। नहीं मानने पर शेर उन्हें अपने अनुसार दंड देता है। 18वीं शताब्दी के अंत से पूरी दुनिया में शेर को चिड़िया घर में प्रदर्शन के लिए रखा जाने लगा। इससे इनकी प्रजाति खतरे में आ गई। शेर जंगल में लगभग 12 से 15 सालों तक जीवित रह सकते हैं, मगर पालतू और चिड़ियाघर में उसका जीवन काल 20 वर्षों के ऊपर देखा गया है। वयस्क नर शेर के शरीर का वजन आमतौर पर 180 से 250 किलोग्राम और मादा शेर का वजन 120 से 180 किलोग्राम तक होता है। एक शेरनी के कैनाइन दांत 8 सेमी लंबे होते हैं, जिनसे वे बड़े शिकार को भी खींचकर गला घोंटकर मार सकता है। नर शेर के शरीर की लंबाई अमूमन 5 फीट 2 इंच से लेकर 8 फीट 5 इंच और मादा शेर की लंबाई 4 फीट 5 इंच से लेकर 6 फीट तक हो सकती है। गुजरात के गिर जंगलों में अगर शेर द्वारा किसानों के मवेशियों के शिकार किया जाए तो सरकार द्वारा मालिक को मुआवजा देने का प्रावधान है। शेरनी की तुलना में नर शेर की औसत आयु कम होती है। शेर के रंगों में भी बहुत भिन्नता मिलती है। इनका रंग पीला, लाल या गहरा भूरा हो सकता है। एशियाई शेर पेड़ों पर पेशाब करके अपने क्षेत्र को चिन्हित करते हैं, परंतु एक नर की तुलना में मादा शेरनी कमजोर और हल्की होती है। नर शेर की गर्दन पर ढेर सारे बालों का कवच होता है, जबकि शेरनी की गर्दन पर बालों का ऐसा कोई कवच नहीं होता। शेर की दहाड़ बहुत ही विशिष्ट प्रकार की होती है। यह गहरे लंबे गर्जन से शुरू होकर छोटे छोटे गर्जन की श्रृंखला के बाद उत्पन्न की जाती है। रात में शेर के दहाड़ने की ध्वनि जो 8 किलोमीटर दूर तक से सुनी जा सकती है। शेर 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकते हैं। शेर ज्यादातर जंगल में अपने समूह के साथ रहते हैं। उनके समूह को प्राइड के नाम से जाना जाता है। शेरों के एक समूह में अमूमन 5 से 25 शेर तक हो सकते हैं। शेरों के समूह में शेरनी और शावक भी होते हैं। नील मगरमच्छ एकमात्र संपैतृक शिकारी है जो शेर का शिकार कर सकता है, जबकि इसके विपरीत शेर भूमि पर घूमने वाले मगरमच्छ को मारने के लिए जाने जाते हैं। शिकार करने का काम केवल मादा शेर ही करती है, नर शेर नहीं। नर शेर तो केवल शिकार को घेरने का काम करते हैं। शेर आमतौर पर बड़े जानवरों का शिकार करते हैं, जिसमें मुख्य रूप से जंगली बीस्ट, इम्पाला, जेब्रा, भैंस और अफ्रीका में वार्थोग और नील गाय, जंगली बोर और भारत में हिरण की प्रजातियों को शिकार करते हैं। शेरों को बड़े पैमाने पर पानी में बड़ी मछलियों का शिकार करते हुए भी देखा गया है। नर शेर 3 साल की उम्र में परिपक्व हो जाता है और एक मादा शेर लगभग 4 साल की उम्र के बाद प्रजनन के लिए तैयार हो जाती है। मादा शेर के गर्भाधारण की अवधि लगभग 110 से 120 दिनों की होती है।
शेरनी अपने बच्चों को गुफा बनाकर उसमें जन्म देती है। शेरनी एक गर्भाधारण समय में एक से चार शावकों के समूह को जन्म दे सकती है। शेर के नन्हे बच्चों को शावक कहा जाता है। शावक का वजन जन्म के समय एक दशमलव पाँच किलोग्राम से दो दशमलव पाँच किलोग्राम तक होता है। शावक की आंखें जन्म के लगभग एक सप्ताह के बाद खुलती हैं। शेर के बच्चे लगभग तीन सप्ताह के बाद चलना शुरू कर देते हैं। शावक अपनी मां का दूध छह से सात महीने के बाद पीना छोड़ देते हैं। लगभग पिचासी प्रतिशत शावक शिकारियों के हमले के द्वारा या भूख और गीदड़, हाइना, तेंदुए और सांपों के द्वारा शिकार हो जाने के कारण दो साल की उम्र से पहले ही मर जाते हैं। ज्यादातर मादाएं तब तक प्रजनन नहीं करती जब तक उनके शावक परिपक्व या मर न जाए। दिन भर में शेर लगभग पंद्रह से सत्रह घंटे सोने में बिता देते हैं। यदि आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि ऐसे ही हमारे नए video आपको मिलते रहे।